उदयपुर के कन्हैयालाल हत्याकांड मामले में एक व्यक्ति जिसने उस पूरे मामले की रैकी करने का उसके ऊपर आरोप था, उसे जमानत पे रिहा कर दिया गया है। अब जावेद नामक जो व्यक्ति जो रिहा हुआ है, उस व्यक्ति की रिहाई पे अब राजस्थान में राजनीति शुरू हो गई है। पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने एनआईए पर ही सवाल उठा दिए हैं और कहा है कि एनआईए चूंकि केंद्र की एजेंसी है, इसीलिए अब केंद्र से गलती हुई है या एनआईए से गलती हुई है, ये तो वही देखें, क्योंकि मैंने मेरे शासन में तुरंत जांच एनआईए को सुपुर्द कर दी थी। अब गलती कहां पर हुई है ये जांच का विषय और ये देखने वाली बात है। हमारे साथ भाजपा के प्रवक्ता पंकज मीणा जी मौजूद हैं। पंकज जी, पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के शासनकाल में कन्हैयालाल हत्याकांड हुआ। अशोक गहलोत जी का कहना है कि मैंने तो तुरंत जांच एनआईए को सौंप दी थी, अब अगर कोई व्यक्ति रिहा हो रहा है तो ये गलती एनआईए और इनडायरेक्टली क्योंकि केंद्र की एजेंसी है उनकी है।
गहलोत सरकार के पाँच साल के अंदर पूरे राजस्थान में बहुत सारी ऐसी विभत्सपूर्ण घटनाएं हुई जिनको लेके जनता में रोष था। पर इस मामले के, उदयपुर के कन्हैया हत्याकांड के मामले में मैं विशेषकर बताना चाहूँगा कि गहलोत सरकार ने एनआईए को जांच दे दी, ऐसा नहीं था। वास्तविकता ये थी कि गहलोत साहब ने पहले दिन से ही इस मामले में अपने हथियार डाल दिए थे और उनको शायद अपनी राजस्थान पुलिस पे विश्वास नहीं था या उनको लगता था कि राजस्थान पुलिस उनके कंट्रोल में नहीं है, इसलिए उन्होंने तुरंत प्रभाव से एनआईए को देने का काम किया। परंतु मुख्य बात यह है कि गहलोत साहब हर ऐसे मुद्दे पर राजनीति करना पसंद करते हैं, जबकि वो अंदर खाने में अपने गिरेबान में झांकना भूल जाते हैं। क्या जो आठ दो हज़ार आठ के अंदर जयपुर में बम विस्फोट हुआ था, उसके इकहत्तर आरोपियों को इनके सरकार में बरी होने का काम नहीं हुआ। और उसमें तो बिल्कुल तथ्य सामने थे कि सरकार के वकील कोर्ट में समय पे पहुंचते नहीं थे और तब आतंकवादी जो जो बम कांड जैसे के गुनाहगार आतंकवादी थे वो बरी हो गए। तो गहलोत साहब को हमेशा लाशों पे राजनीति करने का शौक़ है और वो लाशों पे राजनीति करके ही वो बिस्तर में पड़े पड़े अपनी वजूद बनाए रखना चाहते हैं। तो इसलिए मुझे लगता है कि इन चीज़ों गहलोत साहब के बयानों पे कंसंट्रेट करने की जगह वास्तविकता ये देखना चाहिए कि मुद्दे क्या हैं। आज पिछले दस महीने से हमारे राजस्थान में भजनलाल जी की सरकार का काम कर रही है और इस तेज़ गति से आतंकवाद भ्रष्टाचार पे काम कर रही है। तो मुझे लगता है कि आने वाले समय में विशेषकर राजस्थान में तो भ्रष्टाचार और आतंकवाद के मुद्दों पे जो इस प्रकार की प्रवृत्ति के लोग हैं उनके अंदर सिहरन आएगी, डर बैठेगा कि नहीं भजनलाल सरकार में ऐसा काम नहीं हो सकता। ये हम जल्दी देखेंगे।
भाई साहब, जिस जावेद की बात हो रही है कि वो रिहा हो गया जमानत पर, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जावेद ने रेकी करने का काम किया था। मुख्य गुनाह जो गुनहगार जो दो हैं वो अभी भी जेल में हैं और उन, उनके साथ में अभी कोई ना तो कोई जमानत हुई है और अभी एनआईए की जांच चल रही है। तो एनआईए की जांच के अंदर जल्दी ही नतीजा आ जाएगा। तो जो मुख्य आरोपी है और जो इसके गुनहगार हैं वो सब जेल सलाखों के पीछे होंगे। इसके हमको बिल्कुल चिंता नहीं करनी चाहिए। मैं इस बारे में फिर से एक बार दोहराना चाह रहा हूँ, अपराध भ्रष्टाचार के प्रति भजनलाल सर की सरकार की जीरो टॉलरेंस है और इस प्रकार के अपराध और भ्रष्टाचार में लिप्त जितने भी प्रकार के अपराधी हैं वो सभी सलाखों के पीछे होंगे।
सब Rajasthan में और भी कई कांड हुए हैं, जैसे सुखदेव सिंह गोगामेड़ी जी की घर में घुसकर गोली मारकर हत्या कर दी गई, और भी कई ऐसी जांचें हैं जो अभी एनआईए के पास में हैं। तो इस केस को अगर हम एक उदाहरण समझ लें तो क्या आपको लगता है कि क्योंकि अब ये उनके जो समर्थक हैं, जो और जो जनता है, वो भी अब धीरे धीरे कहीं ना कहीं सवाल उठाएगी?
देखिए, हमारे यहाँ सुरक्षा एजेंसियाँ और जांच एजेंसियाँ विभिन्न प्रकार की है। Rajasthan में पुलिस, जो राजस्थान पुलिस है, एसओजी है, इस प्रकार की जैसे एजेंसियाँ और केंद्र सरकार के माध्यम से एनआईए, सीबीआई वगैरह जाँच एजेंसियाँ हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि कांग्रेस सरकार के शासनकाल के अंदर जो राजस्थान पुलिस और एसओजी जो हमारी यहाँ की स्टेट की जाँच एजेंसी है, उन पे कई बार सवाल या प्रश्न चिन्ह लगे हैं। कारण सरकार में बैठे हुए लोगों की नाकाबिलियत, और इस कारण से जनता की कई बार ऐसा मांग रहती है कि जांचें सीबीआई या एनआईए को जाए। और मैं जहाँ तक समझता हूँ कि अभी तक पिछले अगर हम 10-15 साल का रिकॉर्ड देखें तो सीबीआई और एनआईए जिस प्रकार जनता का विश्वास है उस पर खरी भी उतरी है, और जिस प्रकार के भी मामले Rajasthan के हैं सीबीआई और एनआईए को लेके, मैं ये समझता हूँ कि अगले कुछ महीनों में जल्दी परिणाम आएंगे और साख बरकरार रहेगी।
ये थे हमारे साथ पंकज मीणा जी। इनका साफ तौर पर कहना है कि जो सवाल जो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बिस्तर में पड़े पड़े उठा रहे हैं, उनको हमेशा लाशों पर राजनीति करने का शौक है, फिर भले ही वो उदयपुर का कन्हैयालाल हत्याकांड हो या जयपुर बम ब्लास्ट हो, दोनों ही मामलों में अशोक गहलोत के जो बयान है वो राजनीति से प्रेरित हैं, उनमें किसी भी प्रकार का कोई तथ्य ढूंढा नहीं जाए। और उदयपुर के कन्हैयालाल हत्याकांड के जो दो मुख्य आरोपी हैं वो अभी भी जेल में हैं और बाकी ये जो अन्य जो भी जांचें एनआईए या सीबीआई के पास है, बहुत जल्द उनका भी फैसला आएगा। और Rajasthan की जनता को और भारत की जनता को अब डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि राज्य में भजन लाल जी की सरकार और केंद्र में मोदी सरकार की वजह से अपराधी और आतंकवादियों में एक डर ज़रूर पैदा हुआ है। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।